एल टू की बात उसमें नकल हुई है और एसओजी में मुकदमे दर्ज हुए हैं, बहुत सारे लोग गिरफ्तार हुए हैं। एसओजी पूरी तत्परता से इसकी जांच कर रही है और इसमें जो भी संलिप्त होगा इस नकल के मामले में इन्वॉल्व होगा, मुझे उम्मीद है कि इसमें जो भी इन्वॉल्व होंगे उन सब के खिलाफ कार्रवाई होगी और सख्त कानून अभी हम लाने जा रहे हैं विधानसभा में। नकल के जो भी गिरोह है वो जेल से बाहर नहीं निकल सके, इस प्रकार का कानून हम नया कानून अभी विधानसभा में पेश करेंगे। उम्मीद है गांधी परिवार ने, पायलट साहब ने जितना जिस प्रकार से प्रयास किया है उससे निश्चित रूप से कुछ उनको सफलता मिलेगी। कभी हाईकमान ने उनको जो भी जिम्मेदारी दी है वो उसको ठीक से निभा रहे हैं, इसलिए हाईकमान उनका पूरा ख्याल रखेंगे।
पिछले कुछ दिनों से लगातार मौसम परिवर्तन हो रहा है और उसी की मार किसान झेल रहा है। बाड़मेर जिले के ऐसे कई दर्जनों गांव हैं जहां पर जीरे की फसल पूरी तरीके से तबाह हो गई है या कहीं पर थोड़ी बहुत ही बची है और उसी को लेकर लगातार किसान सरकार से ये मांग कर रहे हैं कि उन्हें मुआवजा दे। और इसी बीच कैबिनेट मंत्री hemaram choudhary कल अपने विधानसभा में पहुंचे थे और वहीं पर खेतों में जाकर किसानों से हालात जाने के किस तरीके की फसल नष्ट हुई है और क्या कुछ हालात है और किसानों को इस बात का भरोसा भी दिलाया है कि वो उनकी बात सरकार तक पहुंचाएंगे। हेमाराम जी, कल आप अपने विधानसभा में थे, खेतों में गए, मैं देख रहा था किस तरीके के हालात।
इस साल जीरे की जो फसल है वो पूरी तरह से नष्ट हो गई है। इसकी जानकारी मेरे को किसानों ने फ़ोन के ज़रिए जयपुर था उसमें दे दी थी और उसके बाद में मैंने <clears throat> कृषि मंत्री जी और कृषि आयुक्त दोनों से बात कर ली। उन्होंने सर्वे का और क्रॉप कटिंग के निर्देश दे दिए हैं। सर्वे और क्रॉप कटिंग का काम चल रहा है। फिर मैंने फ़ोन से ही जानकारी मेरे को मिली तो ये उचित समझा कि मैं स्वयं काश्तकारों के बीच में जाऊं, काश्तकारों से मिलूं, काश्तकारों की बात सुनूं और जो मौके पे नुकसान हुआ है उसको मैं खुद अपनी आंखों से देखूं। <coughs> तो कल मैं मौके पे गया, बहुत सारे काश्तकारों के खेत मैंने देखे। सारे जो खेत है जिनमें जीरा बोया हुआ है वो पूरी तरह से नष्ट हुआ। पिछले वर्षों में कई बार भी जीरे का नुकसान हुआ, पर उसमें कुछ अंश तक नुकसान हुआ, कुछ प्रतिशत, थोड़ा बहुत कुछ पीछे बचता था, पर इस बार तो सौ परसेंट ही नुकसान है, कुछ बचा ही नहीं। पूरे खेत एकदम साफ हो गए, जीरा नाम नामो निशान नहीं रहा जीरे का। तो ये बात <clears throat> राज्य सरकार के ध्यान में ले, कृषि मंत्री जी के ध्यान में ले आए, कृषि आयुक्त के ध्यान में ले आए और अब मैं मौके पे आकर के मैंने खुद ने इस बात को देख लिया और मुझे पूरी तसल्ली है कि किसानों की बात है वो बिल्कुल सही है, जायज़ है। जब किसानों की बात सही है, जायज़ है और उनको कितना भारी नुकसान हुआ है, पूरी फसल तबाह हो गई है, तो उनको सरकार से ही अब सिर्फ मद-, मदद की उम्मीद है। तो सरकार उनकी पूरी मदद करे। ये बात मैं कृषि मंत्री जी, मुख्यमंत्री जी, कृषि आयुक्त वगैरह जिनसे भी बात करने की ज़रूरत होगी उनसे बात करूंगा। और इनको है सो बीमा की जो राशि है, बीमा इस साल वैसे तो बीमा बहुत कम किया, उस समय किसानों को ध्यान रहा नहीं, उस समय किसी ने ये बात उठाई नहीं, लेकिन अब तो उसका कोई उपाय नहीं है, परंतु फिर भी जो भी जितना बीमा है वो, हाँ, उसका नुकसान है, वो क्लेम है, उनको जल्दी से जल्दी मिले। उसके अलावा भी आपदा प्रबंधन से या कृषि आदान अनुदान राज्य सरकार की तरफ से <coughs> वो भी उनको मदद मिले, इस बात का भी मैं पूरा प्रयास करूँगा। और बहुत ही नुकसान हुआ किसानों का, ये कुछ कहने की बात नहीं है।
किसानों ने कोई विशेष मांग रखी कि तत्काल दिया जाए इस तरीके की इन सब चीज़ों को लेकर?
किसान, किसान तो बहुत दुखी थे, इतने दुखी थे आप उनको देख नहीं सकते, उनकी बात, हाँ, तो उनके एक तरह से आंखों में आंसू थे, तो उनको ढाढ़स मतलब आश्वासन दिया है कि हम आपके साथ हैं, सरकार आपके साथ खड़ी है और आपके जितना भी होगा उसमें आपको हम पूरी मदद दिलाएंगे।
हेमाराम जी, आप विधानसभा में थे, मैं आपकी बातचीत भी सुन रहा था। जिस तरीके से सरकार विधानसभा इतने दिन तक चली, रीट सीबीआई जांच को लेकर बीजेपी लगातार प्रदर्शन कर रही है, चाहे विधानसभा हो या विधानसभा के बाहर हो, उनके समय में भी रीट हुई थी, क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
रीट के मामले में ये इस बार नकल हुई है, reet level two, reet level one में नहीं हुई, इसलिए रीट लेवल वन की तो नियुक्ति की प्रक्रिया जारी है और जल्दी से जल्दी उनकी नियुक्ति हो जाए, इस पर पूरा सरकार का ध्यान है और सरकार उसमें लगी हुई है। अब रहा एल टू की बात, उसमें नकल हुई है और एसओजी में मुकदमे दर्ज हुए हैं, बहुत सारे लोग गिरफ्तार हुए हैं। एसओजी पूरी तत्परता से इसकी जांच कर रही है और इसमें जो भी संलिप्त होगा इस नकल के मामले में इन्वॉल्व होगा उसको छोड़ा नहीं जाएगा। एसओजी बिल्कुल पूरी ठीक ढंग से जांच कर रही है। पहली बार इस तरह का ये मामला सामने आया है। नकलें तो पहले भी हुई, कई बार मुकदमे भी दर्ज हुए, लेकिन उस पर कोई हाँ फौरी कार्रवाई नहीं हुई। जो इस तरह की कार्रवाई इस बार हुई है, तो ये मुझे उम्मीद है कि इसमें जो भी इन्वॉल्व होंगे उन सब के खिलाफ कार्रवाई होगी और सख्त कानून अभी हम लाने जा रहे हैं विधानसभा में। नकल के जो भी गिरोह है वो जेल से बाहर नहीं निकल सके, इस प्रकार का कानून हम नया कानून अभी विधानसभा में पेश करेंगे। पहले जो कानून कानून है वर्तमान, उस कानून के तहत भी वो बचे नहीं और उनके खिलाफ कार्रवाई हो, इसके लिए सरकार पूरी तरह से लगी हुई है।
अच्छा हेमाराम जी, जिस तरीके से तेईस तारीख को बजट आना है, क्या कुछ उम्मीदें हैं, क्या कुछ आपने सरकार से कहा है, आप जिस डिपार्टमेंट के मंत्री हो, क्या कुछ कोई बड़ी योजना या किस तरीके से?
अब सरकार का बजट तेईस तारीख को आने वाला है, तो खास करके सड़क है, बिजली है, पानी है, चिकित्सा और स्वास्थ्य है, रोज़गार है, तो ये मुख्य मुद्दे हैं। पीने का पानी के बारे में जो हर घर नल कनेक्शन की है, उस पर पूरा फोकस होगा और सरकार इस बार पूरा ध्यान देगी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो लोगों की समस्या है उसका समाधान हो, जो विकास की दृष्टि से लोगों को ज़रूरत है, सड़क की है, बिजली की है, पानी की है, शिक्षा की है, चिकित्सा और स्वास्थ्य की है, उस पर पूरा इस बजट में ध्यान रखा जाएगा।
हेमाराम जी, जिस तरीके से पायलट साहब पिछले कई महीनों से लगातार पूरे देश में प्रचार प्रसार कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, क्या आपको लगता है उनकी मेहनत का फल मिलेगा उन्हें? क्योंकि जिस तरीके से गांधी परिवार के बाद में वही एक ऐसे नेता है जिनकी डिमांड पूरे इंडिया में है।
हाँ, ये बात सही है, पूरे इंडिया में गांधी परिवार और पायलट साहब की मांग है, तो ये अब जितना समय इनके पास है वो पूरी तरह से लगे हुए हैं। कहीं भी एक दिन भी नहीं छोड़ा वो जो कहीं प्रचार में नहीं गए, वो सब जगह जा रहे हैं। मांग बहुत ज़्यादा है, सब जगह वो पहुंच नहीं पाते, लेकिन जितनी जगह वो पहुंच पाते हैं उतनी जगह उन्होंने पहुंच करके लोग सभाएं करने का पूरा प्रयास किया है। उम्मीद है गांधी परिवार ने, पायलट साहब ने जितना जिस प्रकार से प्रयास किया है उससे निश्चित रूप से कुछ उनको सफलता मिलेगी।
आने वाले दिनों में पायलट साहब को कुछ इस मेहनत का फल मिलेगा?
ये तो अब हाईकमान के ऊपर है और हाईकमान के साथ ही वो लगे हुए हैं, हाईकमान के साथ काम कर रहे हैं।
आप क्या मेहनत करते
हाईकमान के निर्देश पर जहाँ जहाँ के भी हाईकमान ने उनको जो भी जिम्मेदारी दी है वो उसको ठीक से निभा रहे हैं, इसलिए हाईकमान उनका पूरा ख्याल रखेंगे।
हैं? ये थे hemaram choudhary, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि पायलट साहब का हाईकमान ख्याल रखेगा और किसानों को लेकर साफ तौर पर कहा फसल पूरी तरीके से बर्बाद हो गई है, सरकार में वो उन किसानों की पुरजोर बात रखेंगे। दिनेश बोहरा, बाड़मेर, Rajasthan Tak.